अभी मोन्सुन का जो है लेटेस्ट जो यह है हमारा पोजिशन इसमें आगला 48 आउर्स का अंदर केराला में अंसेट होने का चांसेश है और उसका साथ-शाथ हमारा आउर भी बे अब बेंगल एरिया, लाखादिप एरिया, एरावियांसी का कुछ एरिया, कामरेंसी एरिया है अगला 48 आउर्स का अंदर, यह है अभी मोन्सुन का स्थीती, इसका बाद फिर रेजुआली जैसा एडवांस होगा, उसी तरह से हम लोग बताएंगे, वह तो हम बोल रहा है, अभी हमारा उरिशा के लिए फोरकास नहीं दिये है, ठीके, क्योंकि जब आब आउनसेट हो अभी हमारा रेजियन जो होता है, जैसा बेयाफ बेंगल एरिया, नर्थेस्ट बेयाफ बेंगल एरिया में एडवांस होने का चांसेश है, नर्थेस्ट इंडान इंडिया, मिजराम, मोनिपूर, नागलैंड, आगरत, हमारा इत्रिपूरा, आसाम, यह नर्थेस्ट इंडि के लिए नहीं है आपका किरला का ओंसेट का साथ हमारा जो डिफरेंट्स का जो है क्लाइमिटलोजिकली जो है हमारा किरला में क्लाइमिटलोजी होता है फास जून और हमारा उरिशा में टाच में कुछ पोर्शन में होता है आपका 10-11 जून का रहा हूं तो यह जो है क्लाइम साइक्लोन जो है साइक्लोन में आपका स्टेंड़ करते हैं तो मॉंसन फ्लो में भी साथ स्टेंड़ होता है तो आपको भी आगला पास एलिया भी अप्डेट देंगे फिर आपको अप्डेट मिलेगा स्लाइट ली तो डिले है ना एकरला में आपका फास्ट जून का है हमारा forecast पी slight delay था, 4th around on approximate था plus minus 4 days, तो 1 से 8 का था, तो अभी आज 6 हो गिया, आज ला 48 hours, मिन 7 बाट तरिक में हो रहा है, मिन सकाल भी हो सकता है, पुष्णू भी हो सकता है, तो इसका यह जो है, तो फिर आपका 8 days का यह हो रहा है, स्लाइटली डिले, नहीं बोल सकते हैं, एसा हम नहीं बोला है, हमने बोला है, जो अभी आगला 4-5 दिन में उर्शे के लिए कोई forecast नहीं है, उसका बाद जैसा जैसा advance होगा, हम बताएंगे, अभी हम लोग उर्शा के लिए advance के लिए कोई forecast नहीं नहीं, अपने जो last में बोला, और नहीं है, और नहीं बोला हमें,